पक्की वाली।
उसमें उसमें शेर भी था। शेर। शेर भी था।
नहीं हमारा भी नहीं।
हम्म, इन दोनों की आ रही फ़ोटो सुनाओ तुम कहानी।
एक बंदर था और एक मगरमच्छ था। बंदर अपने मतलब बंदर एक जामुन के पेड़ पे रहता था, है ना? तो वो अपने मीठे मीठे जामुन खाता था और थोड़े से उसको भी दे दिया करता था मगरमच्छ को। मगरमच्छ रोज आता और रोज जामुन भी खा लेता। लेकिन एक दिन सोचा, मगरमच्छ अपनी पत्नी को बताने गया कि मेरा दोस्त है एक बंदर जो ऊपर रहता है पेड़ पे। तो उसकी पत्नी ने बोला, जब उसके जामुन इतने मीठे हैं तो उसका कलेजा कितना मीठा होगा। बंदर को मगरमच्छ खाना चाहता था। तो उसकी पत्नी ने बोला, जब तक आप मगरमच्छ का कलेजा मेरे पास नहीं लाओगे तब तक मैं आपसे बात नहीं करूँगी, मैं खाना नहीं खाऊँगी। फिर मगरमच्छ गया बंदर के पास और बोला, ऐसा ऐसा बोला है मेरी बीवी ने। तो वो बोला अच्छा तो एक काम करो आप ऊपर आ जाओ। तो वो गया तो बंदर आ गया, बंदर ले गया धोखे से उसको अपनी पीठ पे बिठा के। बंदर मतलब मगरमच्छ ने बंदर को अपनी पीठ पे बिठा लिया, ठीक है, और वो पानी में तैरता हुआ चला गया। फिर उसने सारी बात बताई कि मेरी बीवी आज आज तुम्हारा कलेजा खाना चाहती है। बंदर को शौक लगा, ओ ये ऐसा निकला ये। फिर बंदर ने बोला, अरे मित्र, मेरा कलेजा तो जामुन के पेड़ पे ही रह गया है। उसने कहा, अभी आप थोड़ी देर मुझे चलो लेके वहाँ, मैं अपना कलेजा लेके वापस आता हूँ। फिर बंदर वापस से जामुन के पेड़ पे चढ़ गया और वो मगरमच्छ था जो, फिर मगरमच्छ से बोला बंदर, अरे मूर्ख, कलेजा भी कभी शरीर से बाहर निकलता है क्या? हाँ, उसने उसको फिर उल्लू बना दिया और उसने बोला कि तूने मित्र मित्र होकर मुझे धोखा दिया। और फिर बोला, आज से हमारी और तुम्हारी दोस्ती खत्म, आज से तू मेरा मित्र नहीं। और बंदर फिर अकेला फिर पेड़ पे रहता और फिर सारे जामुन खाने लगा। बस उसकी पत्नी भी नाराज।